Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये सेकंड पार्ट लेके आई हूँ मैं ज़ू का। तो ये है राइनोसोरस और दो ठो हैं, बिल्कुल ग्रे कलर के, काफ़ी खूबसूरत दिख रहे हैं। तो बने रहिएगा मेरे साथ और जो नए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, मुझे बहुत ज़रूरत है। और यहाँ पे उनके जो बना हुआ एरिया, वहाँ पे जितने भी जानवर, जैसे जैसे जो भी जानवर है उनके बारे में सब सारी जानकारी लिखी हुई है। और इसके बाद ये है गाड़ी जो यहाँ पे जैसे जो लोग नहीं चल पा रहे थे उनके लिए है, वो बुक करके अपना इससे घूम रहे थे।
इसमें तो कुछ भी नहीं है। कहाँ चीता है? अच्छा सोया है।
तो जगह जगह ये रोक दे रहे थे, वहाँ से लोग देख ले रहे थे पहले सबको, सारे जानवरों को। उसके बाद से फिर उसमें बैठ के आगे बढ़ रहे थे।
हम लोग गलत टाइम पे आ गए क्या?
और ये भी ये है टाइगर जो सो रहा है। और काफ़ी लोग कमेंट भी कर रहे थे कि हम लोग बहुत गलत टाइम पे आए हैं कि ये सारे सो ही रहे हैं जगह जगह छुप के, तो बहुत मुश्किल से देखना पड़ रहा था। और ये है कैंटीन जो यहाँ पे बना हुआ है और ये कैंटीन में सारे फास्ट फ़ूड मिलते हैं और यहाँ बैठने की व्यवस्था है जो वहाँ से लीजिए और अपना यहाँ पे आप खाइए बैठ के। और ये है पंछी, उसको पता नहीं क्या, ये शायद बड़ा वाला गिद्ध जिसको कहते हैं वो है। और ये है टाइगर और बस अब ये उठ गया है और बस तुरंत दो मिनट पहले ही मैं यहाँ पे आई थी, अगर दो मिनट बाद आती तो ये भी नहीं दिखता मुझे। और ये अंदर जाके बैठ जाते हैं सारे, तो देख लीजिए ये बाहर ही है, अब अंदर की तरफ जा रहा है।
इसमें देखो नज़दीक से कितना बड़ा दिख रहा है। अच्छा हुआ हम लोग वो कर लिए अंदर जा रहा है।
तो मेरा लक अच्छा था कि मैं दो मिनट पहले ही आई थी तो ये मुझे दिख गया।
अंदर जा रहा है।
और चलिए बने रहिए मेरे साथ, आगे भी देखते हैं, आगे मैं दिखाती हूँ आगे कौन कौन से जानवर हैं यहाँ पे। तो काफ़ी अच्छी अच्छे अच्छे जानवर थे यहाँ पे, तो आप आ सकते हैं यहाँ पे देखने के लिए। और काफ़ी अच्छा प्लेस है ये घूमने के लिए गोरखपुर का। उसके बाद से यहाँ पे बच्चे थोड़ी सी मस्ती करते हुए टाइगर के ऊपर चढ़ के यहाँ पे, जैसे एक बारी वो नील गाय पे बैठे थे, अभी यहाँ पे इसके ऊपर बैठे हैं। तो ये बहुत ही अच्छा है, जगह जगह इन लोगों ने बना रखा है अच्छे से स्टैचू जो एनिमल्स के हैं।
अरे गायब कर दी क्या? इस शेरनी के साथ।
तो जो जो दिख रहे थे उसके ऊपर बच्चे बैठ के थोड़ी सी सवारी कर ले रहे थे और रियल लाइफ सही ऐसे ही सही स्टैचू पे ही बैठ रहे हैं।
क्या चीज़ गायब कर?
तो काफ़ी वो अच्छा लग रहा था उनको। और फिर यहाँ पे बने हुए हैं बुद्धा जी और बीचों बीच बनाया हुआ उन लोगों ने, काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। और यहाँ पे वाटरफॉल भी बनाया हुआ है और साइड से सब पानियाँ गिर रही थी और काफ़ी अच्छा प्लेस है यहाँ पे। फ़ोटो लोग खिंचवा रहे थे खड़े होके और बहुत ही अच्छा यहाँ पे बैठने की व्यवस्था बहुत ही अच्छी है। और ये देख लीजिए यहाँ पे बैठने की व्यवस्था है, जो बैठ के आप कुछ भी खा सकते हैं, जो आप घर से लाए हैं या कैंटीन से ले लीजिए। तो जगह जगह पे बैठने की व्यवस्था अच्छी है, काफ़ी अच्छी है और पानी की व्यवस्था है, मतलब हर एक चीज़ यहाँ पे आपको अंदर मिल जाएँगी चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए ये चारों तरफ मैं दिखा रही थी यहाँ से खड़ी होके। और ये हैं मेरे बच्चे जो पानी के लिए I think सब वो कह रहे थे कि जाओ तुम भर के लाओ, तुम भर के लाओ।
तो पानी भर लिए बच्चे, उसके बाद से यहाँ पे स्नैक वाले हॉल में आ गए हैं। तो ये बड़ा सा हॉल बना हुआ था जहाँ तरह तरह के स्नैक रखे हुए थे, सांप और प्लांट भी बहुत ही सुंदर सुंदर प्लांट थे। लेकिन इन प्लांट्स को देख रेख की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जो यहाँ पे देख रेख नहीं हो रही थी। और कुछ प्लांट्स तो सूख रहे थे, जैसे कटिंग की ज़रूरत थी, जो कट, जो बेकार पत्ते हैं उसको कट कर लिया जाए और जो अच्छे पत्ते हैं उनकी गुड़ाई होनी चाहिए, उनमें खाद होनी चाहिए, पानी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें नहीं थी और पता नहीं क्यों नहीं थी। और यहाँ पे भी किस किस प्रजाति के सांप हैं, उन सब चीज़ों के बारे में लिख के रखा हुआ था। और काफ़ी मुश्किल से यहाँ पे उन लोग को ढूंढना पड़ रहा था क्योंकि कहीं भी लिपटे पड़े हुए थे, जैसे कुछ प्लांट भी लगा रखे हैं और ये एक वुड का होल बना रखे हैं वुड पे, जो होल्स के अंदर वो घुस के अपना वो कर सकते हैं। देखिए स्कूलों के बच्चे और बहुत ही दूर दूर से स्कूलों के बच्चे यहाँ पे आए हुए थे और काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। भीड़ बहुत ज़्यादा थी और इस वाले हॉल में तो भीड़ थी ही। इसके बाद से मैं गई आ, वो फ़िश वाले एक्वेरियम वाले हॉल में तो वहाँ तो भाई जगह नहीं थी बिल्कुल भी, बहुत ही वो था, बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी उसमें। तो मैं थोड़ी सी वीडियो बनाने के बाद वापस चली गई और यहाँ पे मुझे लग रहा था थोड़े से जो प्लांट मैं तोड़ सकती हूँ वो प्लांट तोड़ लूँ, तो यहाँ मैंने तोड़ लिया इसे और अब देखती हूँ ये लग पाता है कि नहीं हमारे यहाँ। और ये है, ये वाले प्लांट भी मैं ख़रीद के लाऊंगी, वो निकाल तो मैं सकती नहीं थी। और मिस्टी गुस्सा कर रही थी कि जहाँ भी देखो प्लांट में अटक जाती हैं ये। तो होता है कुछ लोगों का अपने अपने शौक़ होते हैं। ये वाला प्लांट मैं सोच रही थी तोड़ लूँ, फिर नहीं तोड़ पाई मैं, और लेके आऊँगी किसी दिन मैं बाहर से ख़रीद के। तो चलिए, और जो मेरे साथ नए हैं वो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लेंगे, सब्सक्राइब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। और देखिए भीड़ कितनी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भीड़ है। और ये है मिस्टी, सृष्टि और वो रिद्धि आ गई है। तो और यहाँ लाइन से लोग देख रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा भीड़ होने की वजह से मैं पीछे हो जा रही थी। मैंने कहा कि बाकी जो लोग बहुत दूर दूर से आए हैं वही लोग देख ले। हालांकि मैं भी बहुत दूर से ही गई थी, लेकिन मुझे लग रहा था कि थोड़ी सी भीड़ से घबराहट हो रही थी और मुझे लग रहा था मैं नेक्स्ट टाइम आ जाऊंगी, लेकिन नेक्स्ट टाइम कब आता है नहीं पता। और फर्स्ट टाइम मैं आई हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, मेरे बच्चों को भी बहुत अच्छा लग रहा है। जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे धामिन सांप यहाँ पे उसकी प्रजाति है और सारे जगहों पे ऐसे लिख के रखा हुआ था। तो ये सेकंड पार्ट है और थर्ड पार्ट मैं लेके आऊँगी, तो थर्ड पार्ट का इंतज़ार करिएगा। और आज है ये काफ़ी दिनों पहले की वीडियो है जो मैं थोड़े थोड़े दिनों पे डाल रही हूँ, तो बस इसके लिए क्योंकि रेगुलर नहीं हो पाती हूँ मैं। तो चलिए मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट में और कल। Thank you for watching.